Hi everyone, welcome back. तो general organic chemistry का एक क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो Carbocation की स्टेबिलिटी पूछी गई है, दोनों में से किसकी ज़्यादा स्टेबिलिटी है। तो देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे ग्रुप्स कौन से लगे हैं, यहाँ पर साइनो ग्रुप लगा है, यहाँ साइनो ग्रुप लगा है और यहाँ पर दो ब्रोमीन ग्रुप्स लगे हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे जो Carbocation की स्टेबिलिटी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्लस आई इफेक्ट देने वाले ग्रुप से, ठीक है। जितने ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट देते हैं ग्रुप्स उतनी ज़्यादा उसकी क्या होती है, उसकी स्टेबिलिटी होती है। वहीं पर यही चीज़ हम कैसे कर सकते हैं, अगर माइनस आई वाले ग्रुप्स हैं तो वहाँ पर क्या हो जाता है, ये चीज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाती है। तो जितना ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट है उतनी स्टेबिलिटी Carbocation की कम है। इसका रीज़न क्या होता है, जैसे Carbocation होता है तो पॉजिटिव चार्ज है, जितना ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट होगा, माइनस आई इफेक्ट क्या होता है, विड्रॉइंग इफेक्ट, उसकी वजह से जो Carbocation है पॉजिटिव चार्ज है वो इंटेंसिफाई होगा, और अगर चार्ज इंटेंसिफाई होता है उसका मतलब अनस्टेबिलिटी होती है, डिस्पर्जन ऑफ चार्ज से स्टेबिलिटी आती है, और अगर चार्ज इंटेंसिफाई होता है तो अनस्टेबिलिटी है। तो आपको ये वाला रिलेशन ध्यान में रखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दोनों क्या है, माइनस आई इफेक्ट साइनाइड भी शो करता है, जो ब्रोमीन है हलोजन्स वो भी माइनस आई इफेक्ट देते हैं, तो दोनों यहाँ पर माइनस आई इफेक्ट देते हैं। अब कैसे देखेंगे, अब जो कम माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, जिसका माइनस आई इफेक्ट कम होगा उस Carbocation की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। तो आप इस तरह से देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम अब क्या है कि यहाँ पर दो ब्रोमीन है, यहाँ पर नंबर का भी फर्क है, दो ब्रोमीन यहाँ पर है, यहाँ पर एक साइनाइड है। देखो जनरल जो स्ट्रेंथ का ऑर्डर है वो मैं आपको बताती हूँ, वो क्या होता है, जो साइनाइड होते हैं वो ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं as compare to halogen, particularly यहाँ पर हो गया ब्रोमीन, ठीक है। लेकिन एक ट्रिक मैं आपको बताती हूँ, वो आपको ध्यान रखना है जब भी आप Carbocation की स्टेबिलिटी या कार्ब-, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी वाले क्वेश्चंस करते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है D N and S, D N S, ठीक है, डिस्टेंस, नंबर एंड स्ट्रेंथ। सबसे पहले आप प्रायोरिटी देते हो डिस्टेंस को, ठीक है। आपको डिस्टेंस में देखना है क्योंकि जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है वो डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, जो ग्रुप ज़्यादा पास में होगा उसका इफेक्ट ज़्यादा होगा। तो डिस्टेंस देखना है। डिस्टेंस देखो, ये आपका पॉजिटिव चार्ज लगा है यहाँ पर इस कार्बन पे, उसके वेरी नेक्स्ट पे आपके ग्रुप्स लगे हैं। Same goes for this carbocation, यहाँ पर पॉजिटिव के बाद इसमें वेरी नेक्स्ट कार्बन पे साइनाइड लगा है, तो डिस्टेंस तो दोनों का सेम है। तो नेक्स्ट हम क्राइटेरिया पे चलते हैं नंबर पे, ठीक है। अब नंबर देखो यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर वन है, यहाँ पर एक ही नंबर लगा है किसका, साइनाइड का। यहाँ पर जो माइनस आई वाले ग्रुप है वो वन है और यहाँ पर टू ग्रुप्स प्रेजेंट है। तो नंबर में आप देखोगे क्योंकि डिस्टेंस सेम है तो नंबर से देखोगे यहाँ पर टू नंबर है, माइनस आई इफेक्ट वाले दो ग्रुप्स प्रेजेंट है और यहाँ पर सिर्फ एक है। बेशक उसकी स्ट्रेंथ क्या है, बेशक उसकी स्ट्रेंथ ऐसे है कि साइनाइड ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट देता है, ज़्यादा खींचता है एज़ कंपेयर टू ब्रोमीन, लेकिन यहाँ पर जो स्ट्रेंथ है वो बाद में आप देखते हो, पहले आप नंबर से डिसाइड करते हो, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या रहता है कि यहाँ पर जो दोनों ब्रोमीन है उनका जो माइनस आई इफेक्ट है वो ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है वो two bromine are present, are present और इसकी वजह से इसमें जो माइनस आई इफेक्ट होगा, इस केस में जो माइनस आई इफेक्ट होगा वो क्या हो जाएगा, वो मोर होगा, ठीक है। माइनस आई इफेक्ट इसमें मोर होगा, जिसकी वजह से जो माइनस आई इफेक्ट मोर होगा तो जो स्टेबिलिटी है वो कम होगी। तो ये वाला जो है, ये वाला Carbocation कम स्टेबल है एज़ कंपेयर टू फर्स्ट, तो फर्स्ट वाले की स्टेबिलिटी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू सेकंड, क्योंकि क्या होता है माइनस आई इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा उतनी स्टेबिलिटी कम होगी, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा है तो उसकी स्टेबिलिटी कम है, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो यहाँ से हमने ये देखा कि हमें डीएनएस ध्यान रखना है, ठीक है। तो प्रायोरिटी ऑर्डर क्या होता है, पहले आपको डिस्टेंस को प्रायोरिटी देनी है, फिर आपको नंबर को देनी है, उसके बाद आप स्ट्रेंथ चेक करते हो। जैसे ये चीज़ रहती है कि जो साइनो ग्रुप है वो ज़्यादा माइनस आई इफेक्ट में उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू हेलोजन, वो चीज़ें आप बाद में चेक करते हो। फर्स्टली आपको ये चीज़ें देखनी है, ठीक है। तो कौन सा स्टेबल है, फर्स्ट Carbocation ज़्यादा स्टेबल है एज़ कंपेयर टू सेकेंड।